हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग रटा हुआ याद नहीं रहता, अपने दिमाग को कैसे ट्रेन करें, इसका सेकेंड पार्ट में आए दोस्त। पिछले पार्ट में हम लोग सीखे थे कैसे एक्सटर्नली हम लोग अपने आप को तैयार कर सकते हैं चीज़ों को ज़्यादा देर तक रिटेन करने के लिए, कैसे हम चीज़ों को ज़्यादा देर तक अपने माथे में रख सकते हैं। आज हम लोग सीखेंगे इंटरनली। पिछले में क्या सीखे थे? एक्सटर्नली। आज सीखेंगे इंटरनली कैसे चीज़ों को अपने अंदर ज़्यादा समय तक रख पाएंगे। इसी को तो याददाश्त बोलते हैं ना दोस्त। पढ़े याद रहे, हमारा memory है, नहीं याद रहेगा तो भूल गए। रटते तो बहुत हैं, याद नहीं रहता है। इसी टॉपिक पे हम लोग पिछले सेशन में चर्चा किए थे। आज हम लोग इस बात पे चर्चा करेंगे दोस्त, इस बात को सीखेंगे हम लोग इंटरनली अपने दिमाग को कैसे तैयार करें, किस तरीके से चैनलाइज करें अपने दिमाग को कि वो चीज़ों को, पढ़ी हुई चीज़ों को ज़्यादा देर तक रख पाए, मेरे लिए काम करे। मतलब हमको ये करना पड़ेगा दोस्त कि अपने दिमाग को इस तरह से तैयार करना पड़ेगा, ब्रेन को इस तरह से आपको प्रॉपर तरीके से स्ट्रेटेजिकली उसको इंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा कि भैया तुम मेरे लिए ऐसे काम करके दो। एक छोटा सा एग्जाम्पल देते हैं, आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। जैसे मान लेते हैं कि एक बहुत बड़ा दुकान है, ठीक है, बहुत बड़ा दुकान है, उसमें बहुत सारा माल पूरा ठूसा हुआ है दोस्त, बहुत सारा माल है। एक ग्राहक आता है, दो दुकान है, ठीक है, इस दोनों में माल पूरा ठूस ठूस के रखा हुआ है, मतलब माल बहुत सारा है दोस्त। अब क्या कीजिए, एक ग्राहक आता है एक दुकान में, दुकान ए में, दुकान ए में बहुत ग्राहक आता है। ये देख लीजिए, एक ए दुकान है और दूसरा बी दुकान है। ए दुकान में भी माल पूरा एकदम भरा पड़ा है, अब बी में भी पूरा दुकान में माल भरा पड़ा है। एक ग्राहक आता है ए के पास, उसको बोलता है भैया हमको कोई फलना सामान दीजिए। तो ए क्या करता है, सोच में पड़ा रहता है, यार दुकान में माल तो है, कहाँ रखें। जाता है दुकान में, पूरा इधर उधर ढूंढता है, कभी इस रेक में देखता है, कभी उस रेक में, कभी उस रेक में, कभी उस रेक में। अल्टीमेटली उसको वो सामान नहीं मिलता है। ये ग्राहक लौट जाता है। ग्राहक लौट के कहाँ जाता है, यही ग्राहक बी के पास आता है। अब बी के पास यही ग्राहक गया, बी को बोला भैया हमको ये सामान दीजिए। अब बी क्या करता है, जाता है डायरेक्टली और उसी जगह पर हाथ लगाता है और वहां सामान निकालता है और ग्राहक को देता है। अब आप ये सोचिए कि ग्राहक ए और ग्राहक बी में क्या डिफरेंस था। आखिर ये माल नहीं दे पाया और ये माल दे दिया, दोनों के जबकि दुकान में माल ठूस ठूस के भरा पड़ा है। एक तुरंत दे देता है, एक नहीं दे पाता है। मतलब बी को पता होता है कि मेरा सामान कहां रखा हुआ है और ए को यह ध्यान में नहीं रहता है कि सामान कहां है, जबकि सामान दोनों के दुकान में थी, लेकिन एक दे पाता है, दूसरा नहीं दे पाता।
इसको कोरिलेट कुछ कर पा रहे हैं? ये एग्जाम्पल देने का मेरा पर्पस क्या है? ये एग्जाम्पल देने का पर्पस मेरा ये है दोस्त कि जैसे आप लोग दो दोस्त हैं, टीचर आते हैं क्लास में, आपसे सम-, कोई सवाल पूछते हैं, कोई आपके पेरेंट्स आपके रिलेटिव्स आते हैं आपसे कुछ पूछते हैं, और आप क्या करते हैं, अरे क्या पढ़े थे यार, क्या सर जी बताए थे, ओह ओह यार पेट में तो है, मुंह से नहीं निकल रहा, कैसे बोले, ये करते हैं। और दूसरा बंदा होता है आपका भाई या दीदी जो भी है, फट से आंसर दे देता है। आप बोलते हैं यार बहुत होशियार है, इसको तो सब आता है, क्वेश्चन पूछे तुम झट से मुंह पे आंसर देता है। ऐसा क्यों होता है, कभी सोचें? एक बंदा को ये पढ़ा हुआ है, he knows, but that moment में वो आंसर नहीं कर पा रहा है, और ये भी पढ़ा है लेकिन ये आंसर दे पा रहा है। पर्पस कभी सोचे दोस्त, आखिर हो क्या रहा है, प्रॉब्लम कहां पर है? प्रॉब्लम है दोस्त अपने ब्रेन को ट्रेन करना। हम लोग अपने ब्रेन को ट्रेन नहीं करते। हम लोग अपने ब्रेन को कैसे ट्रेन करेंगे? देखिए, कुछ लोग अनजाने में अपने ब्रेन को ट्रेन कर लेते हैं और कुछ लोग जानबूझकर ट्रेन कर रहे हैं। तो जो बच्चा आंसर दे दिया वो अनजाने में अपने दिमाग को ट्रेन करके रखा है, उसको पता नहीं है, ही डजंट नो इवन कि हम क्या कर रहे हैं, बट उसकी एक्टिविटी जो है वो उसको चैनलाइज कर रही है, उसके दिमाग को। अनजाने में हुआ है, जानबूझ के नहीं हुआ है, उसको पता नहीं है, बट वो कर रहा है वैसा ही। और आज जो हम लोग सीख रहे हैं दोस्त, चूंकि हम लोग में कमी है, इसलिए हम लोग अपनी कमियों को हटाने के लिए इस सेशन में आए हैं, यहां सीख रहे हैं कैसे करेंगे, ब्रेन को ट्रेन कैसे करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला काम क्या है दोस्त, ये समझ लीजिए कि हमारा दिमाग जो है हमारा नौकर है, मतलब हमारे जो दिमाग के अंदर में जो चीज़ें हैं वो नौकर है, और हमारा दिमाग जो है वो उसका बॉस है। हमको अपने दिमाग को पता होना चाहिए कि हम अपने स्टाफ से कैसे काम करवाएं। तब आप हमसे एक सवाल पूछ सकते हैं कि सर स्टाफ कौन है? भैया हमारा दिमाग में पता है अरबों की संख्या में न्यूरॉन्स हैं, ये हमारे लिए मैसेज पहुंचाने का काम करते हैं, मैसेज रिसीव करने का काम करते हैं। जैसे हम अभी क्या बोले, दुकान में माल भरा पड़ा है, ए और बी जो दुकानदार है वही तो है, ग्राहक कौन है? हम खुद, जो हम डिमांड करते हैं उससे। दुकान में कौन सा है? हमारा ब्रेन। कोरिलेट कीजिए ना इसको। दुकान क्या है? हमारा ब्रेन, जिसमें सारा माल भरा पड़ा है, यानी सारे इंफॉर्मेशन, सारा नॉलेज भरा पड़ा है, यहां पे पढ़े हैं हम लोग। ए और बी कौन है? हमारा न्यूरॉन्स हैं, जो हमारे स्टाफ हैं। क्लियर है? और आप क्या हैं, हम क्या हैं? हम लोग ग्राहक हैं। हम जो मांगे अपने दिमाग से, यानी अपने दुकान से, न्यूरॉन्स को उसी समय ला के देना होता है। अगर वो ला के देता है तो समझिए कि आपका दिमाग ढंग से सिस्टमेटिक काम कर रहा है, नहीं तो एग्जाम में आप बैठेंगे, सोचते रहेंगे और एग्जाम में आपका आंसर नहीं हो पाएगा, आप पीछे रह जाएंगे दोस्त। इसलिए इस बात को ध्यान रखिएगा। यानी हमको अपने दिमाग को ट्रेन करना है। दिमाग को ट्रेन करने के लिए आपको ये समझना पड़ेगा, हमारे दिमाग में बहुत सारे न्यूरॉन्स हैं दोस्त। यही न्यूरॉन क्या करते हैं, मैसेजेस को, इंफॉर्मेशंस को इधर से उधर करते हैं। हम जानते हैं हम लोग का शरीर में पांच सेंस ऑर्गन है दोस्त, आँख है, नाक है, कान है, त्वचा है, जीभ है, सबको है। इंफॉर्मेशंस हम लोग यहीं से इनपुट करते हैं। जैसे कोई हमें चींटी काटता है तो हमको पता चलता है, हम कुछ देख रहे हैं तो पता चलता है, बोल रहे हैं तो कोई सुन रहा है, कान है तो सुनता है। मतलब सारा इंफॉर्मेशन जो हम लोग इनपुट करते हैं कॉन्शियसली हमारे ब्रेन में जाता है, और ये कहाँ जाकर स्टोर होता है, सबकॉन्शियस माइंड में जाकर स्टोर हो जाता है। हमारे यहाँ का पूरा खजाना इन्हीं के पास है। देखिए एक रिसर्च में बोला गया है कि हमारा कॉन्शियस माइंड टेन परसेंट काम करता है और सबकॉन्शियस माइंड नाइन्टी परसेंट काम करता है। ये रिसर्च में बोला, कहीं पढ़े थे दोस्त, कुछ ऐसा लिखा हुआ था, हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। टेन परसेंट और नाइन्टी परसेंट, सोचिए सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड मतलब जो हम जानबूझकर करते हैं, चेतन मन, जो जगा हुआ मन है, जो काम करता है, वो टेन परसेंट काम करता है। सबकॉन्शियस माइंड में जो अचेतन मन है, सारा डेटा वहां रिट्रीव कर कर रखा हुआ है, सारा डेटा स्टोर्ड है, और हम लोग क्या करते हैं, सारा डेटा यहीं से स्टोर करके ले जाते हैं। मतलब ये हमारा क्या है, मेमोरी कार्ड है, समझ रहे हैं, और ये हमारा क्या है, रैम है, रैम है और रोम है दोस्त। यानी सारा पढ़ा हुआ सब कुछ जाके यहाँ स्टोर होता है, और ये हमारा एकदम फटाफट काम कर, जो रैम बोलते हैं हम लोग अपने मोबाइल में बात करते हैं ना, ये चार जी बी का रैम है, छः जी बी का रैम है, ऐसा है। और स्टोर कितना भैया, चौंसठ जी बी है, तो एक सौ अट्ठाईस जी बी है, दो सौ छप्पन जी बी है, ये कुछ ऐसा काम करता है। जो पढ़ते हैं सारा जाके यहाँ स्टोर होता है, और यहाँ से डाटा जो रिट्रीव करता है वो हमारा न्यूट्रॉन कर, ए, सॉरी न्यूट्रॉन बोल रहे हैं, सॉरी न्यूरॉन करता है दोस्त। क्लियर है? तो हमको अपने दिमाग को उसी तरह से ट्रेंड करना है। अब ट्रेंड करने में क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमको अपने लिए गोल सेट करना पड़ेगा दोस्त। गोल सेट कैसे करेंगे, जैसे मान लेते हैं कुछ बच्चे हैं जिसको बोर्ड एग्जाम निकालना है, तो बोलेगा मुझे क्लास टेन का बोर्ड एग्जाम निकालना है, मुझे क्लास टेन के बोर्ड एग्जाम में 99% मार्क्स चाहिए, हंड्रेड परसेंट मार्क्स चाहिए, 98 चाहिए, 90 चाहिए। हर बच्चे अपने कैपेबिलिटी के हिसाब से अपने लिए गोल सेट करते हैं। जो बच्चा एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, कोई जॉब का तैयारी कर रहे हैं, जिनको यूपीएससी क्रैक करना है, जिनको बीपीएससी क्रैक करना है, किनको पीसीएस क्रैक करना है, किसी को एनडीए क्रैक करना है, वो अपना NDA selection, UPSC selection, BPSC selection, जो भी सिलेक्शन करवाना है अपने सामने लिख के रखें अपने बोर्ड पे, एक जगह नहीं रखें दोस्त, बहुत सारे जगह पे साटे। एक पोस्टर बनाइए, उसके ऊपर लिखिए और उसको चिपका लीजिए। जहां आप पढ़ते हैं वहां पर, अपने लैटरिन में, बाथरूम में, जहां जहां आप बैठ के पढ़ने की कोशिश करते हैं, हर जगह अपने कॉपी पे हर जगह लिख के रखिए। क्या होता है, आप अपने सबकॉन्शियस माइंड को ट्रेन कर रहे हैं। ये क्या करना है, ये प्रोसेस है दोस्त ब्रेन को ट्रेन करने का, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, आप अपने सबकॉन्शियस माइंड को ये बोल रहे हैं कि बेटा देख ले, तू को यूपीएससी क्रैक करवाना है, देख ले भाई तेरे को 98% बोर्ड में चाहिए, टेन क्लास 10 में हमको चाहिए, देख भैया क्लास 12 में हमको 98% मार्क्स चाहिए, 90% मार्क्स चाहिए। अब तुमको काम करना है क्या कि तू अपने सारे जो स्टाफ हैं सबको चैनलाइज कर दे भाई। क्यों? सारा काम वो ऐसा ही करेगा कि इसको 98% मार्क्स आ जाए। तू लोग सब एक साथ, एक साथ हो जा भाई, क्योंकि इसको यूपीएससी में क्रैक करना है, इसको बीपीएससी में क्रैक करना है। ग्राहक को सारा माल मिलना चाहिए एकदम टाइम पे, गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो आप क्या करते हैं, गोल सेट करके सबकॉन्शियस माइंड को ट्रेन करते हैं, माने इंस्ट्रक्ट करते हैं दोस्त। यहां से इसको इंस्ट्रक्शन मिल रहा है, किसके माध्यम से, इसके माध्यम से, कॉन्शियस माइंड से आप सारे इंफॉर्मेशन को कहां भेज रहे हैं, ऐसे जा रहा है। गोल सेट किए, गोल सेट से कॉन्शियस माइंड हो गया, कॉन्शियस माइंड क्या जाके बोला सबकॉन्शियस माइंड भाई अलर्ट मोड पे आ जा, अब तेरा सारा काम है। जैसे आप प्रधानमंत्री राष्ट्रपति आते हैं क्या होता है, मुख्यमंत्री आते हैं तो क्या होता है, पूरे पुलिस विभाग महकमा सब एक साथ चैनलाइज हो जाता है, सब अलर्ट मोड पे होते हैं। हर देखिएगा हर मोड़ पे, चौराहे पे पुलिस की जीप खड़ी होती है, सब सैल्यूट मारते रहे होते हैं मुख्यमंत्री को, प्रधानमंत्री को। क्यों? क्योंकि सब पूरा सिस्टम काम करना शुरू कर देता है एक साथ में। उसी तरह से ये जो गोल सेट है ना, ये आपका मुख्यमंत्री है, ये आपका सीएम है, ये आपका पीएम है, ये आपके प्रेसिडेंट हैं, जो भी आपको समझना है समझ लीजिए। और सबको पुलिस महकमा कौन सा है, ये पूरा पुलिस महकमा काम कर रहा है आपके लिए। सबको एक लाइन से चैनलाइज कीजिए कि भैया देख अब हमको 98% मार्क्स चाहिए, तू हमको अब डिस्ट्रैक्ट नहीं करेगा। डिस्ट्रैक्शन सर बहुत जगह होता है, आप हमारे हम लोग के पुराने वीडियो में आप देखे होंगे कैसे हम लोग डिस्ट्रैक्ट होते हैं, बहुत सारा, उस पर भी हम लोग नहीं बात करेंगे, वो आप देख लीजिएगा। नींद क्यों आती है वो वाले हम लोग के वीडियो में डिस्ट्रैक्शन के बारे में लोग चर्चा किए थे। तो डिस्ट्रैक्शन हम लोग का बहुत बड़ा रीजन होता है। तो हम लोग गोल सेट करेंगे टुवर्ड्स आर गोल कि हमको क्या करना है अपने जीवन में, सब जगह चिपका लीजिए उसको, ठीक है। और जो भी काम कीजिए वर्क टुवर्ड्स योर गोल, अपने गोल को अचीव करने के लिए काम कीजिए। आपको चाहिए बोर्ड एग्जाम में अच्छा नंबर चाहिए, 90% मार्क्स चाहिए, 98% मार्क्स चाहिए, नौकरी चाहिए। अरे हम लोग पढ़ क्यों रहे भाई?
कहीं ना कहीं सेलेक्ट होने के लिए, एक अच्छा जीवन जीने के लिए, एक अच्छा रुतबा प्राप्त करने के लिए, समाज में आपकी इज्जत हो इसके लिए, तो आप किसके लिए काम करेंगे? अपनी इज्जत को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो हमारी, मेरी इज्जत कैसे बढ़ेगी, मेरा गोल क्या है? ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाएं। ये मेरा गोल है, ये मेरा गोल सेट है दोस्त, कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेटिव सेशंस तैयार करें और आप लोगों को दें, ताकि आप अपने लाइफ में ज़्यादा ग्रो कर पाएं। हमारे पास भी कुछ इंफॉर्मेशन है जो आपसे शेयर कर रहे हैं। ठीक उसी तरह से आप अपने लिए भी गोल सेट कीजिए और उस गोल को पूरा करने के लिए काम कीजिए। जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई करने में हमको फिजिक्स पढ़ना है, केमिस्ट्री पढ़ना है, जीके पढ़ना है, एसएसटी पढ़ना है, कैसे पढ़ेंगे? हम लोग का पुराना वीडियो आप देखिएगा, उसमें हम लोग बहुत सारा तरीका बताया पढ़ने का, और कुछ अब अलग तरीका बता रहे हैं हम आपको पढ़ने का, दिमाग के हिसाब से। ब्रेन को कैसे ट्रेन करना है, ब्रेन ट्रेन करता है, ब्रेन को कोई चीज़ कैसे याद रहता है। आप यहां से जा रहे हो, सड़क से यहां से गुजर रहे हो, और गुजरते हुए आप रास्ते में बहुत सारा चीज़ देखते हैं, बहुत सारा घर, मकान, बिल्डिंग सब कुछ देखते हैं। क्या आपको याद रहता है कौन आदमी गुजरा कौन नहीं गुजरा? आपको सब याद रहता है क्या? नहीं याद रहता है, हार्डली, बहुत मुश्किल से थोड़ा बहुत याद रहता होगा। लेकिन यही अगर आप कुछ अनइवन चीज़ देख लें, कुछ ऐसा चीज़ देख लें जो कि बिल्कुल असामान्य है, एक आदमी देख लें जो सात फीट का है, एक बौना देख लें जो छोटा सा है, एक बहुत सुंदर कोई लड़का हो या लड़की हो, एक बहुत सुंदर खूबसूरत सी गाड़ी हो, कोई अनजाना चीज देख लें, आपको बहुत अच्छे से वो चीज याद रहता है। तो आप अपने पढ़ाई में भी वही काम करें ना, उन चीजों को ऐसे विजुअलाइज करें कि कुछ बहुत ही अजूबा टाइप का चीज है, कोरिलेट कीजिए ना उसको, कोरिलेट कीजिए किसी चीज से। और जब कोई अजूबा चीज आप देखते हैं ना, असामान्य चीज देखते हैं, तो वो ज्यादा देर तक आपके माथे में रहता है। आप बोलते हैं ना, अरे वहां गए थे यार, क्या मस्त वो चीज देखे थे यार, क्या जबरदस्त था, गैजेट हो रहा होगा कोई भी, यार वैसा ही गैजेट लेना है, अरे वैसा ही शर्ट खरीदना है यार, कितना लाजवाब शर्ट था। क्या होता है जब कोई चीज जरूरत से ज्यादा अच्छा या खराब हो जाए तो वो आपको बहुत ज्यादा दिन तक याद रहता है। तो ठीक उसी तरीके से उस टॉपिक को भी कुछ वैसा ही कुछ क्रिएटिव कीजिए, उस टॉपिक को कुछ वैसा ही क्रिएटिव तैयार कीजिए ना, ताकि आपके दिमाग में ज्यादा देर तक रहे, जो बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव हो जाए। आप जानते हैं कि हम लोग का दिमाग का सबसे ज्यादा जो एक्टिव अंग होता है, आंख होता है। आंख सबसे ज्यादा चीजों को ध्यान में रखता है, कैच करता है, बहुत ज्यादा पकड़ता है आंख। इसलिए तो बोलते हैं आंख से देखा हुआ चीज बहुत ज्यादा दिन तक रिटेन रहता है। तो हम लोग उस चीजों को विजुअलाइज करें, विजुअलाइज कीजिए कि वो ऐसा है। अरे कहीं एक बुक में पढ़े थे दोस्त, बहुत अच्छा से एक वर्ड था, क्या था वर्ड, एसिसिनेशन एक वर्ड लिखा हुआ था।
एक कार्टून बनाया हुआ था दोस्त को, पता है आपको? कार्टून में क्या लिखा था? एसिसिनेशन। कैसे था? Ass ass, A double S, A double S I N A T I O N, S S assassination. गधा, उसके ऊपर गधा, उसके ऊपर मैं, उसके ऊपर देश, एसिसिनेशन। अगर इस तरह का फोटो अगर आप देख लें, एक गधा है, उसके ऊपर एक और गधा है, ऐसे देखेंगे ना, एक गधा है, इसके ऊपर एक और गधा है, इसके ऊपर मैं हूं और हमारे ऊपर हमारा देश है। जोड़ी तो एसिसिनेशन। कुछ इस तरह से देखिए ना, क्या बुराई है? किसी वीडियो में देखे, किसी बुक में को पढ़े, कॉमिक के रूप में था, बहुत अच्छा लगा, हम सोचे आपका शेयर कर दें, बहुत अच्छा चीज है दोस्त। तो इस तरह से हमको कोई अलग करके पढ़ना पड़ेगा। दूसरा, बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको फिजिक्स में बहुत इंटरेस्ट होता है, किसी को केमिस्ट्री में बहुत इंटरेस्ट होता है, किसी को बायो में बहुत इंटरेस्ट होता है। तो बायो की चीजें उनको फटाफट समझ में आती है, केमिस्ट्री की चीजें उनको फटाफट समझ में आती है, किसी को मैथ की चीजें बहुत समझ में आती है। यानी आप चीजों को इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश कीजिए। और इंटरेस्टिंग कब बनता है? इंटरेस्टिंग कब बनता है दोस्त? आपको याद होगा एक और भी वीडियो हम बनाए थे, पानी की टंकी में छुपा है सफलता का राज। वो वाला वीडियो आप ध्यान दीजिएगा। अगर कोई चीज में अगर आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है तो आप नहीं ग्रो कर सकते हैं। आपको पहले इंटरेस्ट जगाना पड़ता है। जैसे एसएसटी पढ़ना है, आपका मैथ बहुत अच्छा है, केमिस्ट्री बहुत अच्छा है, एसएसटी खराब है। एसएसटी खराब नहीं होता है, लेकिन आपको लगता है कि खराब है। अरे भैया कभी ध्यान से पढ़े ही नहीं, ध्यान से एक बार पढ़ के देखिए, इंटरेस्ट जाग जाएगा। इंफॉर्मेशन जब होगा इंटरेस्ट बढ़ गया। जैसे आपसे कोई सवाल पूछा मैथ का, आप फट से आंसर दे दिए, दूसरा सवाल पूछा फट से आंसर दिए, तीसरा सवाल पूछा फट से आंसर दिए, इसका मतलब क्या है? आपको इंटरेस्ट था, आप पढ़ लिए। वही एसएसटी में होता है तो आपसे आप आंसर नहीं दे पाते हैं। क्यों नहीं दे पाते हैं? कभी सोचें? नहीं दे पाने का रीजन बस यही होता है, आपके टंकी में पानी कम है तो नल से पानी नहीं निकलता है। तो क्या कीजिए, टंकी में पानी भरिए और यहां से निकलेगा पानी। मतलब इस टंकी में एसएसटी का पानी को भरिए, यानी कि एसएसटी के इंफॉर्मेशन को भरिए। आप भरे नहीं है इसलिए मुंह से नहीं निकल रहा है, यहां भरिए ना, एसएसटी को भरिए। अब देखिएगा ये जो टंकी होता है ना, याद होगा आपको टंकी वाला एग्जाम्पल जो दिए थे, यहां नल लगा हुआ है, याद होगा, यहां नल है, इसमें ना एसएसटी भरिए, एसएसटी भर दीजिएगा ना, जैसे ही इस लेवल तक आएगा यहां से SST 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 SST, चारों तरफ से एसएसटी पानी निकलना शुरू हो जाएगा। ये एसएसटी निकलेगा, एसएसटी भरिएगा, एसएसटी निकलेगा। यहां पर जो सब्जेक्ट भरिएगा निकलेगा, यहां एसएसटी भरिएगा तो एसएसटी निकलेगा, यहां पर मैथ भरिएगा तो यहां से मैथ निकलेगा, यहां से अगर साइंस भरिएगा तो यहां से साइंस निकलेगा दोस्त। यानी जो भरिएगा निकलेगा ना, तो भरिए तो।
और हम लोग भरते नहीं हैं और चाहते हैं कि निकले। भैया मेहनत नहीं कीजिएगा तो कैसे पाइएगा? जाना है दिल्ली और कलकत्ता वाले रोड पे चढ़े हुए हैं। अरे तो कलकत्ता ना पहुंचिएगा, दिल्ली कहाँ पहुंचिएगा? दिल्ली वाले रास्ते पे चढ़िए, दिल्ली पहुंच जाइएगा। पढ़ रहे हैं मैथ और बोल रहे हैं एसएसटी मजबूत नहीं है। सोचिए सोचिए हमारा दिमाग कैसा है। दिन रात मैथ पढ़ते हैं और बोलते हैं कि मेरा एसएसटी कमजोर है। दिन रात साइंस पढ़ते हैं, अब बोलते हैं कि मेरा इकोनॉमिक्स कमजोर है। अरे भाई कमजोर तो होगा ना, जो पढ़िएगा वही ना मजबूत होगा। तो एसएसटी पढ़िए, साइंस पढ़िए, मैथ पढ़िए, इस कंटेनर को भरिए ना, इस पानी की टंकी को भरिए ना, तो जो भरिएगा वो निकलेगा। और बोलते हैं भैया मेरी इंग्लिश कमजोर है। अरे इंग्लिश कमजोर क्यों है? कभी इंग्लिश पढ़ रहे हैं, कंटेनर को भर रहे हैं, इस कंटेनर को, पानी की टंकी को भरिए ना इंग्लिश से, अपने आप यहां से इंग्लिश निकलेगा। एकदम सिंपल सा तो फंडा आपको सिखाते हैं, पानी की टंकी वाला एग्जाम्पल, लाजवाब एग्जाम्पल है दोस्त। जो भरिएगा सो निकलेगा। एक टंकी में पानी भरिएगा तो नल खोलिएगा तो पानी निकलेगा, एक टंकी में दूध भरिएगा तो दूध, नल खोलिएगा तो दूध निकलेगा। अगर उसमें कोई कचड़ा भर दीजिएगा तो नल खोलिएगा तो कचड़ा ही निकलेगा। यानी कि वो टंकी क्या है? हमारा दिमाग है, हमारे दिमाग में जो डालेंगे वो निकलेगा। कचड़ा डालेंगे मुंह से कचड़ा निकलेगा, अच्छा चीज डालेंगे तो अच्छा निकलेगा। आपको कैसे कहते हैं, अच्छी संगति में रहिए, अच्छा चीज निकलेगा, अच्छे विचार आएंगे। गलत संगति में रहिएगा तो गलत विचार आएंगे। सब फंडा दोस्त इस पानी की टंकी का है। पानी की टंकी बोले तो अपना दिमाग क्लियर है। उसके बाद है दोस्त कुछ ब्रेन एक्सरसाइजेज हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त। इतना कुछ होने के बाद अगर आप ब्रेन एक्सरसाइज करते हैं ना, मतलब ब्रेन एक्सरसाइज का पर्पस क्या है? आपके न्यूरॉन्स को एक्टिव करना, आपके न्यूरॉन्स को एक्टिव करना। न्यूरॉन्स एक्टिव कैसे होते हैं? कोई जो आप रेगुलर काम करते हैं, जैसे हम लोग दाहिना हाथ से लिखते हैं दोस्त, सिंपल एक दो एग्जांपल देंगे आपको समझ में आएगा। सब उल्टा उल्टा कीजिए। आप फुटबॉल खेलते हैं, दाहिने पैर से मारते हैं, बॉल को हिट करते हैं, आप बाएं पैर से हिट करने की कोशिश कीजिए। आप दाहिने हाथ से लिखते हैं, बाएं हाथ से लिखने की कोशिश कीजिए। दाहिना हाथ से खाते हैं, बाएं हाथ से खाने की कोशिश कीजिए। करके तो देखिए दोस्त, दिमाग के आप उन न्यूरॉन्स को जबरदस्ती बोलेंगे साले तू काम करना पड़ेगा तुमको। जो स्टाफ काम नहीं करता उसको ज्यादा काम करवाया जाता है, बोलते बहुत सुस्त है, बहुत आलसी है। अगर आपको बॉडी बिल्डर बनना है, आप घर में सोए रहेंगे तो बॉडी बन जाएगी? हाँ बनेगी तो जरूर, इतना बड़ा, इतना बड़ा बॉडी बनेगा दोस्त। भले बॉडी बिल्डर बने नहीं, जीरो पैक बनेगा आपका, सिक्स पैक तो नहीं बनेगा, जीरो पैक जरूर बन जाएगा। तो जीरो पैक से अच्छा सिक्स पैक चाहिए तो सिक्स पैक से क्या करना पड़ेगा? आपको जिम में जाना पड़ेगा, लिफ्ट करना पड़ेगा, पूरा एक्सरसाइज करना पड़ेगा। ठीक उसी तरह से अगर हमको अपने दिमाग में जीरो पैक नहीं चाहिए, दिमाग का सिक्स पैक चाहिए तो दिमाग के हिसाब से काम करना पड़ेगा, दिमाग को ब्रेन कर, ट्रेन करना पड़ेगा, उसके न्यूरॉन्स को एक्टिव करना पड़ेगा। तो न्यूरॉन्स को एक्टिव करने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्त? सबसे बढ़िया चीज़ है योगा। अब बोलेंगे योगा, सब मुंह बनाने लगा सर योगा करना पड़ेगा। अरे भैया करना तो पड़ेगा, आज कीजिए, कल कीजिए, दस दिन के बाद कीजिए, बीस दिन के बाद कीजिए, करना तो पड़ेगा। ये मेरा जवाब नहीं है दोस्त, I am not saying anything. Swami Vivekananda का बात सुनिए ना, उनसे बढ़िया कोई होशियार आदमी रहा? जितने भी बड़े बड़े संत महापुरुष हुए, सब लोग बोले, सब लोग योगा करते थे। क्यों करते थे? दिमाग उनका तेज ऐसे थोड़ी था दोस्त, दिमाग के वो प्रखंड विद्वान थे। कैसे विद्वान बने? करना तो पड़ेगा। दूसरा, पहले तो योगा करेंगे, दूसरा सब उल्टा काम करने की कोशिश कीजिए। जैसे अगर हम लोग बाएं हाथ से देखिए, हम दाहिना हाथ से लिखे हैं, अगर हम बाएं हाथ से लिखने की कोशिश करें तो आपको हम दिखाते हैं कैसे लिख सकते हैं, कोशिश करके देखेंगे क्या फर्क पड़ता है। अच्छा बुरा जो भी होगा दोस्त, खराब होगा तो होने दीजिए ना, क्या फर्क पड़ता है, सीखने का काम है। जैसे मान लेते हैं हमको अपना ही नाम लिखना है, तो अगर हम ट्राई करेंगे बाएं हाथ से, देखिए कितना खराब लिख पाएंगे। अ, सरोज कुमार। देखिए दोस्त, कहने का मतलब यह है कि हम लोग उतना बढ़िया तो नहीं लिख पाएंगे, कोशिश कर सकते हैं। ट्रेन कोशिश कीजिए ना खुद को, बाएं हाथ से लिखने की कोशिश कीजिए। कुछ एक्सरसाइजेज हैं, ब्रेन एक्सरसाइज है जो आप कर सकते हैं। दोनों हाथ से उल्टा उल्टा काम कीजिए। जैसे एक दो करके हम आपको दिखाते हैं, आप ट्राई करके देखेंगे। जैसे एक हाथ में दो उंगली निकाल लीजिए और इस हाथ में बीच वाली दो उंगली निकालिए। अगला बार करेंगे तो दोनों को उल्टा कर दीजिए। देखिए ऐसा है ना, उल्टा हो रहा है। इस हाथ में ये दो उंगली थी, इस हाथ में ये बीच वाली दो उंगली थी, इसको चेंज किए, ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है। अलग अलग कीजिए ना दोनों हाथ से। एक बार इस हाथ से कुछ अलग कीजिए, इस हाथ से कुछ अलग कीजिए, ठीक है। जैसे एक बार हम ऐसे करते हैं, इस हाथ उंगली कानी उंगली करते हैं, फिर इसको ऐसे करके देखिए, फिर इसको ऐसे करके देखिए, ऐसे करके देखिए, ऐसे करके देखिए, उल्टा उल्टा करके देखिए ना, आपको मजा आएगा। कभी एक छोटा सा काम कीजिएगा, पेट पे ऐसे हाथ फेरिएगा, माथे को टैप कीजिएगा, ऐसे ऐसे करके देखिए, हो रहा है क्या आपसे? दोनों हाथ से अलग अलग काम कीजिए। और फिर इसको उल्टा करके देखिएगा, तो ऐसे टैप करेंगे, इसको ऐसे ऐसे करेंगे, देखिए। तो ये तो हम आपको कुछ एक सर्टेन एग्जाम्पल बता रहे हैं दोस्त, इससे बहुत सारा एग्जाम्पल है, बहुत सारा तरीका है। दोनों हाथ से अलग अलग काम कीजिए, ट्रेन कीजिए अपने दिमाग को।
आपका दिमाग काम करेगा आपके लिए, 110% काम करेगा दोस्त। दुनिया कोई ताकत रोक नहीं सकती आपको काम करने से। बस काम क्या है, आपको अपने न्यूरॉन्स को एक्टिव करना है, प्रॉपरली ट्रेन करना है और ये आपके गोल को, को पूरा करने के लिए सबकॉन्शियस माइंड में सारा डेटा को फीड करना है कि जब जरूरत पड़े तो न्यूरॉन्स इतना एक्टिव हो कि फट से जाए, आप जो डिमांड करें, क्वेश्चन एग्जाम हॉल में आप बैठे हो, क्वेश्चन बना रहे हो, क्वेश्चन आया हो, याद किए हो, कॉन्शियस माइंड को बोले कि बेटा हमको ये आंसर चाहिए, ये फट से बोलेगा बेटा जल्दी से हमको जल्दी से मेरा माल ला के दे, ये जाएगा ब्रेन में जाएगा, माल उठाएगा न्यूरॉन, लाकर आपको देगा और आप हम मारेंगे बी करेक्ट। सिंपल फंडा है दोस्त। हमको लगता है कि आप ट्राई करेंगे आपको ज़्यादा मजा आएगा और प्रैक्टिस कीजिए दोस्त, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतर आप काम कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, दमदार टॉपिक के साथ। थैंक यू दोस्त।